तीन स्किल्स जो हम 2023 के अंदर बिल्ड कर सकते हैं, इनमें से सबसे पहला है फोकुस। हावड की एक स्टाडी कहती है कि माक्सिमम लोग 50% अब टाइम डिस्ट्रक्टेड रहते हैं, जिसकी वज़े से नॉर्मल काम करने में हमें दुगना टाइम लग रहा होता है। फोकस एक ऐसी स्किल है जिसका वाल्यू फ्यूचर के अंदर और जादा बढ़ने वाला है क्योंकि हम इसे माक्सिमम लोग आज की देट में दिस्ट्रक्टेड हैं। फोकस बिल्ड करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, दिन में कुछ ऐसे घंटे जरूर डेडिकेट करें जिसमें हम deep focus काम करें बिना किसी distraction के यानि बिना किसी phone, बिना किसी social media, बिना किसी email के। दूसरी skills हैं communication skills, यह ऐसी evergreen skills है, जो हमें life के हर एक एरिया के अंदर help कर रही होगी, पर चाहे हम student हो या working professional हो, हम चाहे extrovert हो, चाहे introvert हो, communication skills है किसी के लिए important है communication skills को build करने का best करीका है, चीजें practice करना, हमें communication को practice करना पड़ेगा, अपने mistakes को analyze करना पड़ेगा, और चीजें नहीं सीख कर और जादा improve करना पड़ेगा तीसरी skill जिसको हम build कर सकते हैं, वो है time management skill, time is life and आज की date में हमारी life बहुत सारी चीजों से भरी हुई है, जो शायद important भी नहीं है, वो सबसे पहली चीज जिसको हमें करना पड़ेगा time management के लिए, वो है learn को prioritize, आज के लिए इतना ही, मिलते नेक्स वीडियों, जैसें, keep learning and keep exploring प्रया है बहुत थान, कर सकते हैं आज कर глаз लो हैं, आज कर देख लिए जामारी चेह हैं, आज कर लिए में है कि उतना है यह भी ताह है।